नमस्कार दोस्तों, गेट सक्सेस 247 के एक और न्यू वीडियो में आप सभी का स्वागत है। दोस्तों, इस वीडियो में आपको बताने वाला हूं कि आपकी महिला सुपरवाइज़र की अनुमानित कट ऑफ क्या जा सकती है, सेफ स्कोर क्या रह सकता है आपका और कितने विद्यार्थियों ने एग्ज़ाम इस बार दिया है। तो सारी चीज़ें आपको विद फैक्ट्स, विद पूरा का पूरा सर्वे बताया जाएगा। तो वीडियो को अंत तक पूरा देखना और चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो कर लेना, साथ ही साथ बेल आइकन को भी प्रेस कर देना। सबसे पहला पॉइंट हमारा कि कितने स्टूडेंट्स ने एग्ज़ाम दिया है। सबसे पहला पॉइंट जो है वो यही क्लियर कर लेते हैं। देखिए, तीन लाख अट्ठावन हज़ार छः सौ पचास इतने तो आवेदन हुए थे, ठीक है। उसके बाद एग्ज़ाम कितने लोगों ने दिया है, दो लाख चालीस हज़ार सात सौ ग्यारह, ठीक है। लगभग लगभग आपके साठ परसेंट स्टूडेंट्स ने एग्ज़ाम दिया है। तो ये पॉइंट तो आपका यहाँ पे हो गया क्लियर। बात करेंगे अब आपकी सेफ स्कोर की कट ऑफ की। पहले दिखा देता हूँ आपको पिछली बार की। ये आपके 2015 में जो एग्ज़ाम हुआ था उसकी कट ऑफ थी, क्योंकि कहीं ना कहीं आपको पता चल सके कि पहले क्या गई थी, इस बार क्या जा सकती है, पहले का पैटर्न क्या था, इस बार का पैटर्न क्या है। पैटर्न में डिफरेंस है, पिछली बार का जो पैटर्न था और इस बार का जो पैटर्न है उसमें एकदम डिफरेंस है। और दोस्तों, पिछली बार जो कट ऑफ गई थी और इस बार जो कट ऑफ जा सकती है उसका डायरेक्टली कंपैरिजन करना एकदम गलत होगा, क्योंकि पिछली बार का जो पैटर्न है वो एकदम डिफरेंट था। क्योंकि देखिए, इस बार आपके कितने क्वेश्चन आए, डेढ़ सौ, पिछली बार क्वेश्चन थे एक सौ अस्सी, मार्क्स वही थे, पिछली बार भी तीन सौ थे, इस बार भी आपके तीन सौ मार्क्स थे। टाइम पिछली बार भी आपको तीन घंटे मिला था, इस बार भी आपको तीन घंटे मिला है। नेगेटिव मार्किंग भी सेम थी, ठीक है। चालीस परसेंट इस बार आपको लाने ज़रूरी है। देखिए, पहली बात, सबसे पहली बात, चालीस परसेंट जिनके नहीं है वो तो वैसे ही आउट हो गए। चालीस परसेंट इन द सेंस आपके अगर एक सौ बीस नंबर नहीं बन रहे हैं तीन सौ में से, यानी कि अगर आपके कट कटा के साठ क्वेश्चन नहीं रहते हैं तो आप कंपटीशन से वैसे ही आउट हो चुके हो। ये चीज़ यहाँ पे क्लियर कर लेना पहले ही, कट ऑफ देखने से पहले या सेफ स्कोर देखने से पहले, ठीक है। इतना क्राइटेरिया तो आपके पास मिनिमम होना ही होना चाहिए। अब बात करेंगे कट ऑफ की। ये पिछली बार की है, यहाँ पे आप देख सकते हो 175 आपकी हाईएस्ट गई थी सामान्य महिला की। और इस वीडियो में आपको मेल की भी बताऊंगा, ठीक है, क्योंकि पुरुष अभ्यर्थियों ने भी यहाँ पे एग्जाम दिया है तो उनकी भी कट ऑफ आपको यहाँ पे बताई जाएगी, तो वीडियो को पूरा देखना। सामान्य महिला की आप देख सकते हो 175 गई थी। उसके बाद अगर आप ओबीसी की देखोगे तो कोई ज़्यादा डिफरेंस नहीं रहा था, 173 है, ठीक है। एससी एसटी की अगर आप देखोगे तो 153, 152 अप्रोक्स बराबर रहती है। तो और इनकी फिर सब कैटेगरी वाइज, जैसे कि सामान्य में महिला विधवा की 132 गई थी, सामान्य महिला परित्यक्ता की 166 गई थी। सब कैटेगरीज तो इसमें सब में आती है, वो आप यहाँ पे देख सकते हो। इसका चाहे स्क्रीनशॉट लेना चाहो तो ले लो। अब मैं इस बार की कट ऑफ और पिछली बार की कट ऑफ में शानदार कंपैरिजन करने वाला हूँ, एकदम आपको चीज़ें क्लियर हो जाएगी।
तो अब कंपैरिजन करेंगे पिछली बार का और इस बार का। कंपैरिजन अगर नहीं करते हो तो आपको नहीं समझ में आएगा। इस साइड मैं 2015 वाले की बता रहा हूँ और इस साइड आपके जो 2018 की जो वैकेंसी थी, जो आपके अभी एग्ज़ाम हुआ है जनवरी में 2019 में जो एग्ज़ाम हुआ है उसकी, तो चाहे 2018 लिख लो चाहे 19 लिख लो, उससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता है, ठीक है। वैकेंसी 2018 की है। अब बात करते हैं यहाँ पे 2015 की, ठीक है। वहाँ पे क्या था आपके 180 क्वेश्चन थे दोस्तों और मार्क्स वही सेम 300। इस बार क्या है, 150 क्वेश्चन, मार्क्स है 300, यानी कि पिछली बार एक क्वेश्चन आपके 1.67 के अप्रॉक्स पड़ रहा था, इस बार एक क्वेश्चन पड़ेगा आपका दो मार्क्स का। ये चीज़ तो आप सभी को पता है। ये क्यों बता रहा हूँ, क्योंकि कट ऑफ इसी चीज़ पे डिपेंड करेगी। पिछली बार, अब बात करते हैं पिछली बार की। देखिए पिछली बार की जो जनरल फीमेल की थी वो 175 समथिंग गई थी, ये तो आपको पता है। लेकिन पिछली बार के जो टॉपर का जो मार्क्स थे, पिछली बार के बात कर रहा हूँ 2015 के जो टॉपर था उसके जो मार्क्स थे 300 में से वो थे 219.63 और जो सेकंड रैंक आई थी जिसकी जो सेकंड पे था वो थे 213.12, ये दो मार्क्स थे। तो हम बात करेंगे पहले की, ठीक है, टॉपर की 219 वाले की। तो अगर 219 जिसके स्कोर हुए हैं तो उसने क्वेश्चंस कितने किए हैं, यहाँ पे मेन फैक्टर ये है कि उसने क्वेश्चंस कितने किए हैं 180 में से 131, क्योंकि ज़्यादातर लोगों को तो यही नहीं पता होगा कि पिछली बार क्या था, एक क्वेश्चन कितने मार्क्स का था, वो आपको कट ऑफ ऐसे ही बता रहे हैं। सर्वे नहीं किया है किसी ने भी इस चीज़ का, बहुत ऊपर नीचे जाने वाली है इस बार की कट ऑफ, तो पूरा डिटेल में देख लेना ये वीडियो, तभी पूरी चीज़ें समझ में आएगी। यानी कि पिछली बार के टॉपर ने 180 में से कट कटा के 131 क्वेश्चन सही किए थे, 131 से भी थोड़े से ज़्यादा, 131 पॉइंट समथिंग, यानी कि इतने क्वेश्चन उसने सही किए थे, तब जाके उसके 219 मार्क्स आए हैं। और अब अगर बात करें कि जनरल फीमेल की पिछली बार 175 मार्क्स जो आए थे वो कितने क्वेश्चन सही करने पाए थे, वो आए थे लगभग 104 या 105 क्वेश्चन सही किए थे पिछली बार स्टूडेंट ने, तब जाके वो एकदम कट ऑफ पे आए थे। यानी कि आपकी जो 175 मार्क्स की कट ऑफ है मिनिमम, है ना, उससे नीचे रहे थे तो जनरल फीमेल में सिलेक्ट हुए ही नहीं थे। यानी कि 104 या 105 क्वेश्चन पिछली बार 180 क्वेश्चन में से जिसने सही किए थे उसका सिलेक्शन हुआ था जनरल फीमेल में, ठीक है। टाइम वही आपको तीन घंटे मिला था, यानी कि 180 क्वेश्चन में से 104 या 105 क्वेश्चन कट कटा के जिसके सही हुए थे उसका पिछली बार सिलेक्शन हुआ था। ये तो बात हो गई दोस्तों 2015 वाले की। बात करें इस बार की 2018 की जो वैकेंसी है इसकी बात करें, ठीक है, इसमें आपके 150 क्वेश्चन है, 300 मार्क्स है। यहाँ पे अगर मैं बात करूँ कि पिछली बार के जैसे, तो पिछली बार के जैसे तो खैर अटेंड होंगे नहीं, क्योंकि पेपर का लेवल अच्छा था, हर चीज़ डिपेंड कर लेते हैं। लेकिन पिछली बार का जो टॉपर था उसने किए थे 131 क्वेश्चन अटेंड आउट ऑफ 180, यानी अटेंड का मतलब ये है कि कट कटा के उतने इसके सही हुए थे, अटेंड तो उसने बहुत ज़्यादा ही किए होंगे, टॉपर की बात कर रहा हूँ। तो इस बार टॉपर कितना कर सकता है, अब 150 में से टॉपर के ये तो नहीं मान सकते कि इस बार 130 या 135 होंगे, ये तो नहीं मान सकते। चलिए उससे कम कर देते हैं, 115 कर सकते हैं। इतना तो मानोगे ही मानोगे कि टॉपर के 115 क्वेश्चन सही होंगे 150 में से, इतना तो एग्री करोगे ना। 115 के मार्क्स कितने बनते हैं इस बार? 230, क्योंकि एक क्वेश्चन यहाँ पे दो मार्क्स का है। तो टॉपर के कितने बने? 230। पिछली बार टॉपर के बन रहे थे 219, और जो उससे नीचे जो कट ऑफ चली गई थी, यानी कि टॉपर जो रहता है वो कट ऑफ थोड़ी ना रहती है, आप सभी को पता है। जनरल फीमेल की कट ऑफ कितनी गई थी? 175, यानी कि कितने मार्क्स कम रहे? लगभग लगभग 44 मार्क्स आपके कट हो गए, यानी टूट गए, टॉपर से नीचे चली गई कट ऑफ इतनी, ठीक है। ये डिपेंड करती है दो चीज़ों पे कि एक तो टॉपर और उसके नीचे वालों में डिफरेंस कितना है, है ना, कि उनके बीच का डिफरेंस कितना है, या फिर ऐसा हो सकता है कि डिफरेंस कम हो सकता है तो ये चीज़ें जो है कम टूटेगी, और डिफरेंस अगर ज़्यादा है तो ये जो नंबर है वो ज़्यादा टूट जाते हैं। लेकिन फिर भी इस बार भी मान लेते हैं कि हम 40 से 45 नंबर इस बार भी टूट जाएंगे टॉपर से। तो टॉपर के अगर 230 के आसपास बनते हैं तो नंबर कितने टूट सकते हैं आपके? मान लीजिए चालीस टूटते हैं तो 40 टूटते हैं तो 190, और इससे भी ज़्यादा तोड़ते हो तो वन फोर्टी फाइव तोड़ देते हैं। खैर पिछली बार 44 टूटे थे, इस बार कह सकते हैं कि 45 मार्क्स आपके कम हो जाएंगे, यानी कि टूट जाएंगे। तो 230 में से 45 मार्क्स तोड़ो तो कितने आपके बचते हैं? 185 आपके मार्क्स बचेंगे। 185 मार्क्स का मतलब क्या है? देखिए 90 क्वेश्चन सही करते हो तो आपके 180 मार्क्स बनते हैं। अब मैंने कहा एक सौ, वन एटी फाइव, मैंने कहा एक सौ पिचासी, ठीक है, एक सौ पिचासी यानी 92.5 इतने क्वेश्चन सही होते हैं कट कटा के, तो आपके एक सौ पिचासी नंबर आपके बैठते हैं जनरल फीमेल के। ये आपका सेफ स्कोर है। इसको भी जाने दो, और भी आपकी मैं बता देता हूँ, अगर इसको भी जाने देते हैं कम से कम इतना क्राइटेरिया तो चाहिए 90 क्वेश्चंस का, 180 मार्क्स आने चाहिए। ये इस बार का मिनिमम क्राइटेरिया रहने वाला है। तो ठीक है, पूरा एनालिसिस बताया मैंने पिछली बार से और इस बार से। तो ये एनालिसिस जब आप करोगे ना डीपली, अगर नहीं समझ में आया ये पूरा एनालिसिस, फिर से वीडियो देख लेना, पूरा का पूरा समझ में आ जाएगा। तो अब दोस्तों क्लियरली बात कर लेते हैं। जनरल फीमेल सेफ स्कोर 90 क्वेश्चंस अगर आपके है 90 के आसपास, अगर 180 मार्क्स आपके बन रहे हैं, अगर इससे भी दो चार ऊपर नीचे रह जाता है तो मैं कह सकता हूँ 80 टू 90 क्वेश्चन अगर आपके सही है तो आपका सिलेक्शन होगा, तो आप सेफ स्कोर में हो, अदरवाइज़ नहीं। अगर 80 से भी नीचे चले जाते हो, मतलब कि किसी के 75 बन रहे हैं तो उसके मार्क्स कितने बनेंगे, 150, इतने पर तो सिलेक्शन नहीं होगा, ठीक है ना। इतना तो आप भी मानते हो, चाहे कितना भी अगर आपके पेपर हार्ड आया हो, आपका भी तो लेवल अच्छा था ना, आपकी भी तो तैयारी अच्छी थी। अब कैटेगरी वाइज सबकी बात कर लेते हैं, ठीक है। तो मैंने जनरल फीमेल की लगभग 90 क्वेश्चन के आसपास बताई है, यानी कि 180 नंबर।
इससे 20 या 22, 23, 24 नंबर कम कर लीजिए तो वो आपकी एस सी एस टी की रह जाती है, ठीक है। अब आप खुद कम कर लेना, एक एक चीज़ की मैं नहीं बताऊँगा। अभी मैं सिर्फ और सिर्फ वुमेन की बता रहा हूँ, जैसे ही वुमेन खत्म हो जाएगा मेल की बता दूंगा, ठीक है। ये वुमेन की चल रही है अभी, 20 से 25 नंबर कम कर देते हैं इससे, तो लगभग 20 नंबर कम करते हैं तो 160 होता है, और 160 के आसपास मान सकते हो आप किसकी, एस सी एस टी की, फीमेल की। और ओबीसी की मैं बात करूं तो कोई ज़्यादा डिफरेंस नहीं रहेगा, 2-4 नंबर का कोई डिफरेंस रह सकता है, इतना तो आप खुद ही समझदार हो। अगर 180 जनरल फीमेल की रहती है तो ओबीसी फीमेल की कितनी रह सकती है, 175 के आसपास, इससे नीचे तो क्या जाएगी, ठीक है, क्योंकि आजकल जो कंपटीशन है वो अप्रॉक्स अप्रॉक्स बराबर रहता है। अच्छा, इसके बाद सब कैटेगरी हर एक की, चाहे जनरल फीमेल की बात करें, चाहे जनरल ओबीसी फीमेल की, मतलब ओबीसी फीमेल की बात करें, चाहे एससी एसटी फीमेल की बात करें, उनके अंदर सब कैटेगरी आती है, जैसे कि विधवा है, परित्यक्ता है, तो अपनी कैटेगरी के हिसाब से, जैसे कि जनरल फीमेल की जो है 180 है, उसमें अपनी कैटेगरी के हिसाब से विधवा के 30 से 40 नंबर कम कर दीजिए, उतनी जाएगी। और परित्यक्ता की लगभग लगभग अपनी कैटेगरी के हिसाब से जो जनरल की जा रही है अपनी कैटेगरी में, जैसे ओबीसी फीमेल की मैंने कहा है लगभग 175, तो उससे 10 नंबर आप कम कर दीजिए परित्यक्ता के, और विधवा के कर दीजिए 30 से 40 नंबर कम। ये अपने आप आप आंकड़ा लगा लीजिए, मैंने आपको ऊपर वाली बता दी, आप अपनी जो सब कैटेगरी है उसके हिसाब से देख लीजिए। अब बात करते हैं मेल कैंडिडेट्स की। यहाँ पे कुछ फैक्टर्स डिपेंड करेंगे मेल कैंडिडेट्स की कट ऑफ के लिए, क्या फैक्टर्स है वो, क्या चीज़ें हैं वो, कि देखिए आपको पता है कि मेल कैंडिडेट की यहाँ पे जो वैकेंसीज है बहुत कम थी, ठीक है। अब अगर ऐसी कंडीशन किसी भी वैकेंसी के अंदर होती है जहाँ आपकी जो है वैकेंसी है वो बहुत अगर कम है, तो वहाँ पे इस जो स्टूडेंट्स है सिलेक्ट कौन-कौन होते हैं, जो क्रीमी लेयर में आते हैं, ऊपर ऊपर जो क्रीम वाले स्टूडेंट्स होते हैं, क्रीम वाले स्टूडेंट्स मेरा मतलब है जो टॉपर टॉपर होंगे वही तो सिलेक्ट होंगे। तो मेल कैंडिडेट का मैं सीधा सीधा कह दूँ 200 मार्क्स अगर प्लस में आप हो, 200 मार्क्स प्लस अगर आपका स्कोर रहता है तो आप सिलेक्ट हो, अदरवाइज़ आपका सेफ स्कोर नहीं है, क्योंकि आपको पता है कि वैकेंसी कम है तो स्टूडेंट्स भी तो कम ही सिलेक्ट होंगे, तो जो टॉपर टॉपर है वही सिलेक्ट होंगे। तो 200 प्लस टारगेट आपको रखना पड़ेगा, तभी आप एक सेफ जोन में हो। फीमेल की मैंने बता दी है, मेल की मैंने बता दी है। इसके अलावा अगर आपको कोई डाउट है तो कमेंट कर सकते हो, मेरी बात से एग्री हो तो नीचे कमेंट करके ज़रूर बताना। और वीडियो कैसा लगा, अच्छा लगा तो लाइक करना, कोई डाउट है तो कमेंट करना। चैनल पे पहली बार आए हो, पहली बार विजिट कर रहे हो तो चैनल को सब्सक्राइब और बेल आइकन को क्लिक जरूर करना। तो दोस्तों धन्यवाद, मिलते हैं एक वीडियो में।